पिछले साथ 7 सितंबर को कन्या कुमारी से राहो रानी जी ने भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत पर रही थी यात्रा बहुत व्यापक समर्तन के साथ आगे बढ़ रही है मुझे भी लगवक आदा दर्जा नाज्यों में राहो जी के साथ यात्रा में भाग लेने का सुबा की प्राप्त हुआ इस यात्रा का उद्देश है कि देश के अंदर जो व्यापक धेना, हिंसा, पतिशोद, तकराव किसी के पैदा हुई है उसको खतन करना, सब लोगों को साथ जोड़ना, सब को साथ लेकर आगे बढ़ना नौजवान, समाज, देश, इसके हित्मे क्या है, इस पर सोचने को लोगों को मजबूर करना और उन तमाम ताक्तों को जो लोगों को बाटती हैं उन ताक्तों को पराजित करना ये इस यात्रा का उद्देश है मुझे खुद लगबग आदा दर्गन राज्यों में राहूल जी के साथ यात्रा में भाग लेने का सुबादे प्राथ हुआ अब यात्रा निसमापन की ओर है आखरी पड़ाओ में मैं आप सबसे कर्बद निमिलन करता हूं कि इस यात्रा का हिस्सा बने एक इतिहासिक यात्रा है एक साहसिक यात्रा है और इस यात्रा में लाखों लोग जुड़े हैं आप इस यात्रा का हिस्सा बने इतिहास का हिस्सा कपड़ा पहने सड़क पर आकर राहुल जी से गले मिलते नजर आए किसान खेतों में काम छोड़ कर हमारा मजदूर सुबह सुबह जो पानी देता है काम करता है खेत में राहुल जी के एक जलक के लिए कहीं उपर सड़क पर खड़ा होता था तो कहीं छट पर खड़ा होता था महिलाएं शौल ओड़े ठ्टूरती हुई राखल जी के गले लग गई राखल जी ने उन्हें गले लगाया हमारे बुजुर्ग ऐसा नज़र आ रहा था कि देश का हरेक वासी हरियाना का हरेक वासी आज राहुल जी में अपने भविश्य को देख रहा है